हेलो, Hasan Law Study में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम चर्चा करने जा रहे हैं संपत्ति अंतरण अधिनियम अठारह में, यानी कि टीपी एक्ट के अंतर्गत डॉक्ट्राइन ऑफ एक्सेलरेशन यानी कि तीव्रता का सिद्धांत के बारे में, त्वरण के सिद्धांत के बारे में, जो इस अधिनियम की धारा 27 में समाहित है। तो संपत्ति अंतरण अधिनियम, संपत्ति अंतरण अधिनियम अठारह सौ बयासी के अंतर्गत तीव्रता का सिद्धांत, तीव्रता का या त्वरण का सिद्धांत का सिद्धांत डॉक्ट्राइन, ठीक, डॉक्ट्राइन ऑफ एक्सेलरेशन धारा 27 में। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो मेरा चैनल नीचे रेड बटन दबाकर अभी सब्सक्राइब कर लें, बिल्कुल निःशुल्क है। मेरी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट भी किया करें। देखिए, संपत्ति अंतरण अधिनियम अठारह सौ बयासी की धारा 27 के अंतर्गत तीव्रता अधिनियम, फिर सुन लीजिए, तीव्रता के सिद्धांत को समाहित किया गया है। धारा 27 के अनुसार देखिए, जो धारा 27 में शब्दों को प्रयोग किया गया है, शब्दों का प्रयोग हुआ है, उसी उन्हीं शब्दों का मैं यहाँ पर प्रयोग कर रहा हूँ। लेकिन जब उसका उदाहरण सब बताऊँगा, उसके तत्व बताऊँगा, तो आपको ये परिभाषा समझ में आएगी। हो सकता है अभी समझ में ना आए, लेकिन जब आप इसे एक दो बार देखेंगे तब समझ में आ जाएगी, या जब इसके उदाहरण और इसके तत्व को देख सुन लेंगे लास्ट में तो फिर क्लियर हो जाएगा। तो पहले देखिए परिभाषा जो इसमें 27 में जो दी गई है, जो शब्द यूज किए गए हैं, ये है कि जहाँ की संपत्ति अंतरण से उस संपत्ति में कोई हित एक व्यक्ति के पक्ष में सृष्ट किया जाता है और उसी संव्यवहार द्वारा उसी हित का कोई परतर व्ययन उस अंतरण के अधीन पूर्विक व्ययन के निष्फल की दशा में किसी दूसरे के पक्ष में किया जाता है और वहाँ पूर्विक व्ययन की निष्फलता पर परतर व्ययन प्रभावी हो जाएगा, यद्यपि वह निष्फलता अंतरक द्वारा अनुध्यात प्रकार से ना हुई हो। ये वो शब्द हैं जो इस परिभाषा में दिए हैं। अब देखिए उदाहरण से समझिए इसी को। उदाहरण देखिए, का इस, ये का यहाँ पर नाम है, का इस शर्त पर कि का की मृत्यु के पश्चात खा तीन महीने के भीतर, मतलब का ये कह रहा है कि का की मृत्यु पर मतलब उसकी खुद की मृत्यु के पश्चात खा तीन मास के भीतर कोई भी पट्टा का निष्पादन कर देगा। खा को और यदि वह ऐसा करने की उपेक्षा करे तो गा को पाँच सौ रुपये अंतरित करता है। का के जीवन काल में खा की ही मृत्यु हो जाती है, खा ही मर जाता है, का नहीं मरता है, तो का के पक्ष में बयान प्रभावी हो जाता है। फिर सुन लीजिए, गा के, का नहीं गा बोला मैंने अभी, हो सकता का निकल गया था, गा के पक्ष में बयान प्रभावी हो जाता है। यानी कहने का मतलब ये है कि जो का है उसने ये कहा था अगर मेरी मृत्यु के बाद खा को यंत्रित हो जाएगा कोई पट्टा, लेकिन खा की उससे पहले ही मृत्यु हो जाती का से पहले, तो फिर वो गा के लिए अंतरित हो जाता है। ठीक, गा को पाँच सौ रुपये अंतरित कर सक, करता है तो फिर उस गा के लिए प्रभावी हो जाएगा। अब तत्व देखिए, आवश्यक तत्व। पहला तत्व है परतर अंतरण। परतर अंतरण। अच्छा, ये परतर अंतरण क्या होता है ये भी देखिए। परतर अंतरण में ये कहा गया है कि परतर अंतर उसे कहते हैं जहां एक अंतरण के बाद उसी हित को, एक अंतरण के बाद उसी हित को उसी अंतरक से, ठीक, उसी अंतरक से दूसरे अंतरिति को दिया जाए और दोनों अंतरण एक ही समय, एक ही प्रपत्र, ठीक, और एक ही साथ निष्पादित किए जाएं, तो ऐसी स्थिति में जो बाद में प्रभावित होने वाला प्रत्येक अंतरण परतर अंतरण कहलाएगा। फिर सुन लीजिए, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। ठीक, परतर अंतरण, अंतरक, अंतरण पर, परतर अंतरण कहलाएगा। इसी में दूसरा जो तत्व है एक ही संव्यवहार, एक ही संव्यवहार, ठीक, परतर अंतरण एक ही संव्यवहार में होना चाहिए। जहाँ पर एक अंतरण एक ही संव्यवहार द्वारा संपादित नहीं होते हैं तो वहाँ पर तीव्रता है यानी कि त्वरण का सिद्धांत लागू नहीं होता है। नंबर तीन, पूर्व अंतरण वैध होना चाहिए। पूर्व अंतरण यानी कि पहले का अंतरण, पूर्व अंतरण वैध होना चाहिए।
ठीक, वैध होना चाहिए। यदि पूर्व अंतरण किसी कारण से अवैध अथवा शून्य हो जाता है तो ऐसी स्थिति में बाद वाला अंतरण, बाद वाला अंतरण भी अपने आप ही शून्य और निष्प्रभावी हो जाएगा। इसीलिए जहाँ पर पहला अंतरण वैध होता है वहीं पर सिद्धांत लागू होगा, वहीं पर यह सिद्धांत लागू होगा। एक उदाहरण और देखिए इसका, धारा सत्ताईस का, कि का अपनी पत्नी को संपत्ति अंतरित करता है, अरे अंतरित तो जानती हो, उसके नाम भी करता है, अंतरित करता है, किंतु उसके जीवन काल में ही उसकी पत्नी की मृत्यु हो जाने की दशा में, मतलब पहले पत्नी की मृत्यु हो गई, वह संपत्ति जिसे उसने अपनी पत्नी को अंतरित किया था, ठीक, जिनसे वह साबित करना असंभव हो जाता कि वह उसके पहले मर गई, खा के पक्ष में बेअन प्रभावी नहीं होगा। तो आज की इस वीडियो में मैंने चर्चा की त्वरण के सिद्धांत के बारे में, जो संपत्ति अंतरण अधिनियम अठारह सौ बयासी के अंतर्गत धारा 27 में समाहित है, शामिल है। अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। जुड़े रहिए Hasan Law Study के साथ।